एल्काइल मैग्नीशियम हैलाइड, जिसे कि हम Grignard's Reagent बोलते हैं, इसमें बेसिकली कार्बन और मैग्नीशियम के बीच में कोवेलेंट बॉन्ड होता है जिसमें कि पोलैरिटी रहती है और इस वजह से आर ग्रुप यानी कि एल्काइल ग्रुप पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आता है। ये हमेशा जब रिएक्शन करता है तो आर माइनस यानी कि कार्बन की तरह बिहेव करता है और जिस मॉलिक्यूल से रिएक्शन करता है वहाँ से सबसे पहले एसिडिक एच निकालने की कोशिश करता है, यानी कि RMgX यानी कि Grignard reagent as a base behave करता है और ये बहुत ही पावरफुल बेस होता है। यदि किसी मॉलिक्यूल में मान लीजिए एसिडिक एच एब्सेंट है तो उसी कंडीशन में ये एज ए न्यूक्लियोफाइल बिहेव कर पाता है, बट इसकी प्रायोरिटी हमेशा एसिडिक एच निकालने की होती है। अब ये जो गिवन एग्जांपल्स हैं इनमें हम देख सकते हैं one by one acidic H होता क्या है। जैसे कि मान लो पहला एग्जाम्पल हमने लिया मिथाइल मैग्नीशियम हैलाइड, ये वाटर से रिएक्शन करेगा और ये H remove करेगा, मीथेन बनाएगा। और रिएक्शन होने का एकमात्र रीज़न कारण ये होता है कि जो नेगेटिव चार्ज पहले कार्बन पे था वो O पे शिफ्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं कि जो साइड प्रोडक्ट है वो मैग्नीशियम हैलाइड हाइड्रोक्साइड है। Similarly phenyl magnesium halide alcohol से रिएक्शन करता है तो ऐसा H जो O से यानी कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से जुड़ा हुआ है वहाँ से H निकालेगा और फिनाइल और H combine होकर बेंजीन बनाएंगे और इस प्रकार से रिएक्शन होता है। सिमिलरली थर्ड एग्जांपल देखते हैं, बेंजाइल मैग्नीशियम हैलाइड जो कि अमोनिया से रिएक्शन करता है और ऐसा H जो कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट नाइट्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है वहाँ से H निकालेगा और कॉरस्पॉन्डिंग कंपाउंड टोलिन बनाएगा। तो इन एग्जाम्पल के थ्रू हम देख रहे हैं कि एसिडिक H होता क्या है। ऐसा H जो कि O से या N से जुड़ा हो या मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से जुड़ा हो तो वहाँ से ये H remove करेगा और कॉरस्पॉन्डिंग हाइड्रोकार्बन बनेगा। कुछ और भी एग्जाम्पल हमारे पास हैं जो कि नीचे हमने लिखे हुए हैं कि जिसे हम एसिडिक H की तरह कंसिडर करते हैं और GR यानी कि Grignard's रिएक्शन करके वहाँ से H निकाल सकता है। भले ही वो थायोल हो जिसमें सल्फर के साथ H जुड़ा होता है और सल्फर पे नेगेटिव चार्ज स्टेबल होगा H निकलने के बाद, क्योंकि साइज़ उसका बड़ा है और बड़े साइज़ में नेगेटिव चार्ज स्टेबल होता है। सिमिलरली PHOH यानी कि फिनोल, फिनोल से भी H निकाल सकता है, नेगेटिव चार्ज O पे आएगा, स्टेबलाइज होगा। एमाइन से भी निकाल सकता है। और ये नेक्स्ट मॉलिक्यूल दिया हुआ है एसिटाइल एसीटोन।
बीच वाला जो कार्बन है यहाँ से भी H निकाला जा सकता है, क्योंकि यहाँ से H निकालने पर जो नेगेटिव चार्ज आएगा वो जाएगा रेजोनेंस में दोनों तरफ ऑक्सीजन के साथ। सिमिलरली लास्ट एग्जांपल क्लोरोफॉर्म, यहाँ से भी हम H निकाल सकते हैं एज एन H+। पीछे क्या बचेगा CCl3- जो कि P pi D pi back bonding stabilized anion है। यानी कुल मिला के हमें एक छोटी सी बात ये समझ में आती है कि जो GR होता है वो एसिडिक H निकाल सकता है, प्रोवाइडेड जो बनने वाला अनायन है वो स्टेबल हो, भले वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव चार्ज की वजह से स्टेबल हो, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट की वजह से स्टेबल हो, भले वो लार्जर साइज की वजह से, भले वो रेजोनेंस की स्टेबल हो। तो इस टाइप से हम देखते हैं GR हमेशा as a base with priority behave करता है। यदि किसी मॉलिक्यूल में एसिडिक H absent होता है उसी कंडीशन में एज ए न्यूक्लियोफाइल बिहेव कर सकता है। Thank you.